हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए कोई खाने पीने की चीज़ की रेसिपी नहीं लाई हूँ, एक यूजफुल वीडियो लाई हूँ। सिर्फ चार मिनट की वीडियो है, स्किप मत कीजिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा और ये चार मिनट की वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाली। तो इस यूजफुल वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगी कि जब हम मलाई से मक्खन निकालते हैं तो उसके बाद जो वो दूध बच जाता है तो उसका हमें कैसे यूज करना है। उस दूध से आप पनीर बना सकते हैं। तो आज मैं आपको पनीर बनाना सिखाऊंगी बचे हुए दूध से। तो एक साथ दो काम हो जाएंगे मलाई से, मक्खन का मक्खन और पनीर का पनीर। उस पनीर की आप चाहे तो सब्जी बना सकते हैं और चाहे तो कोई भी रेसिपी बना सकते हैं। अब ये देखिए, सबसे पहले मलाई में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है और इसे मैं अच्छे से हैंड ग्राइंडर से ग्राइंड कर लूँगी जब तक किसी इससे मक्खन अलग ना हो जाए। देखिए इस तरीके से बीच में आके जब मक्खन थोड़ा आने वाला होता है तो थोड़ा ये टाइट हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से। तो हमारा ग्राइंड अच्छे से मतलब इसमें चल नहीं पाता, तो इसमें हमें थोड़ा सा पानी ऐड करना होता है। और अब देखकर हम इसमें फिर पानी ऐड करेंगे। ये देखिए, मैंने थोड़ा सा पानी फिर ऐड कर लिया है। थोड़ा सा पानी मैंने स्टार्टिंग में भी डाला था और अब फिर इसे दोबारा अच्छे से चलाऊंगी। अब ये देखिए, घी हमारा आ तो गया है लेकिन इकट्ठा नहीं हुआ है अच्छे से। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, क्योंकि मलाई फ्रिज में रखी हुई थी, ठंडी थी ज़्यादा, तो इसीलिए तो अब हम हल्का सा गर्म पानी करेंगे और इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे। ये देखिए, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा डालना है। थोड़ा सा गर्म पानी डालते ही थोड़ा सा चलाने के बाद हमारा घी तुरंत इकट्ठा हो जाएगा। ये देखिए, ये बिल्कुल दूध से अलग हो गया है अब। तो अब हम इस घी को निकाल लेंगे किसी अलग बर्तन में। ये देखिए कितना अच्छा मक्खन निकला है। अब इस मक्खन को हम घी बनाने के लिए अलग बर्तन में निकाल लेंगे और इसी पतीले में मैं पनीर बना के दिखा दूंगी आपको। और ये पनीर बिल्कुल भी आपको ऐसे नहीं लगेगा कि आपने मक्खन निकले हुए दूध का बनाया है। बहुत ही अच्छा पनीर बनता है, सॉफ्ट एकदम। तो ये देखिए, अब इस पतीले के दूध को हम गर्म कर लेंगे अच्छे से। जब इसमें उबाला जाएगा तो इसे गैस को बंद कर देंगे। ये मैंने थोड़ी सी फिटकरी ले ली है। मैं फिटकरी से ही पनीर बनाती हूँ क्योंकि हेल्थ के पर्पज़ से भी अच्छा होता है। पानी में मैं थोड़ी सी फिटकरी डाल के घोल लूँगी अच्छे से। अब ये देखिए अच्छे से घुल जाएगा जब, तो फिटकरी का पानी तैयार है। अब हम अपनी दूध को देख लेते हैं। दूध हमारा गर्म हो चुका है तो गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद फिर इसमें हमें ये पानी मिक्स करना है और चम्मच से अच्छे चलाना है। जैसे जैसे आप चम्मच चलाएंगे दूध हमारा पानी और दूध अलग हो जाएगा। ये देखिए, थोड़ा सा पानी और मिक्स कर देते हैं। ये देखिए, बिल्कुल अब पनीर हमारा बनने के लिए तैयार है। अब इसे हम एक छन्नी में निकाल लेंगे।
तो चलिए एक छन्नी में इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए, छन्नी में मैंने निकाल लिया है। ये अच्छा पनीर हो गया है। अब हम इसको अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे, जिससे कि इसमें जो भी कोई हल्की मुल्की स्मेल है, हाल तो स्मेल इसमें होती नहीं है, लेकिन अगर है तो वो भी निकल जाएगी और फिटकरी के पानी का असर भी निकल जाएगा। ये देखिए, मैंने पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद इसे एक कॉटन के कपड़े में, जैसे आप नॉर्मली पनीर बनाते हो उसी तरीके से पानी को कॉटन के कपड़े में डालकर किसी चीज़ से, हैवी चीज़ से प्रेस करके रख देना है और पाँच मिनट के बाद ही आपको निकाल लेना है। ज़्यादा टाइम नहीं रखना है, नहीं तो इसका सारा मॉइस्चर निकल जाएगा और पनीर हमारा सॉफ्ट नहीं बनेगा, पनीर हमारा हार्ड हो जाएगा। अब ये देखिए, ये हमारा पनीर बन गया है। कितना अच्छा पनीर बना है, देखिए सॉफ्ट सॉफ्ट एकदम, देखिए कितना स्पंजी है। तो आप भी ट्राई कीजिए एक बार और इस वेस्ट दूध को यूज कीजिए। Thank you so much guys.